तो IFOA का देखो पेपर्स पूरा मेरा वीडियो में कराया हुआ भी है, इंस्टीट्यूट का मटेरियल भी पूरा कराया हुआ है, तो इट्स बेटर कि हम लोग IAI का पेपर्स देखें जो उसमें नए टाइप के जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। एंड ज़्यादा करके हम लोग थोड़ा ध्यान देंगे एमसीक्यूज में, ठीक है। आइए, तो I hope so सब लोग डाउनलोड कर लिया होगा जो लेटेस्ट पेपर है, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग सब देख पा रहे हैं 14 इसमें एमसीक्यू है, ठीक है, फिर बाकी सब थोड़ा सा इसमें थ्योरी है, एंड फिर तुम्हारा 1 2 3 इसमें वो है प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, ठीक है। देखते हैं कितना होता है, बाकी फिर तुम लोग घर पे कर लेना। माने ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम लोग पढ़ के आगे बढ़ गए और तुम लोग को कोई चीज़ नहीं समझ में आए अच्छे से, ठीक है ना। पढ़ने का पर्पस वो नहीं है, पढ़ने का पर्पस है कि हम लोग को हर चीज़ एकदम पूरा अच्छे से समझ में आना चाहिए, ठीक है। एग्जाम 6 महीना साल भर में समहाउ क्लियर हो ही जाता है, ठीक है, एंड जॉब भी लग ही जाता है यार, ठीक है, तो वो सब का प्रॉब्लम नहीं है। चलो पहला क्वेश्चन से चालू करेंगे। ये हम लोग कर रहे हैं CM1 का अप्रैल 2024 का पेपर कर रहे हैं इंडियन इंस्टीट्यूट का। तो पहला क्वेश्चन क्या बोलता है, in case of compound interest rates, read करिए सब लोग। In case of compound interest rates, investor cannot earn more by withdrawing and reinvesting the same money at same rates like he can earn in simple interest. Read करिए अच्छे से। देखो ये वाला जो आज हम लोग पेपर करेंगे ना, तब हम लोग को ये भी समझ में आएगा कि क्या इंडियन इंस्टीट्यूट से हम लोग को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि देखो बहुत सारे अपडेट्स ऐसे हैं जो अभी तक ऑफिशियल नहीं हुए हैं, बट वो लोग बहुत पॉजिटिव चेंजेस ला रहे हैं। जैसे एक हो गया फिजिकल एग्जाम, तो एग्जाम का जो मेन जो फॉर्मेट होता है वो फिजिकल में ही होता है। Even when you tell someone that I am doing a professional course जो घर से हो रहा है, तो वहाँ पर एक स्केप्टिबिलिटी का एंड थोड़ा सा हल्का सा हिचकिचाहट होता है, राइट। तो एक तो वो लोग फिजिकल में कर रहे हैं, दूसरा आपको जो मैथमेटिकल टाइपिंग जो है वो आपको अभी इंडियन इंस्टीट्यूट में नहीं करना पड़ेगा, because वो आप सॉल्व करेंगे क्वेश्चन और आपको खाली एमसीक्यू रहेगा, 100% वो भी हो गया, एंड पेपर भी तो वैसे भी कंप्यूटर पे ही होगा। दूस-, तीसरा चीज जो मेरे को जो लगता है सबसे बड़ा जो चेंज है, अगर वो लोग साल में 4 से 5 बार एग्जाम करेंगे, so definitely I will recommend all of you to shift, क्योंकि जो आपने पेपर दिया उसका आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। So not at all to worry. तो ये वाला अटेम्प्ट आप अच्छे से दीजिए, and if by the time you give your exam and अगर अनाउंसमेंट आता है तो we should be very cautious, and हमारे अंदर इतना कैलिबर है कि हम लोग को 3 महीना में भी एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है ना। Our team is totally ready for that. चलो अब क्वेश्चन देखो, in case of compound interest rates investor can not earn more by withdrawing and reinvesting the same money at same rates like he can earn in simple interest rate. बताओ, बोलो
ट्रू।
क्यों ट्रू होगा?
क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट में इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट नहीं मिलता, तो उसको अगर रीइन्वेस्ट करेंगे तो उसमें इंटरेस्ट मिलेगा, बट
देखो ये लोग बोल रहे हैं investor can not earn more by withdrawing and reinvesting the same money at same rates.
क्योंकि कंपाउंड में already we are getting interest on interest, तो वापस रीइन्वेस्ट करने का कोई फायदा नहीं है।
ठीक है, can not earn more, can not earn more का मतलब क्या होता है? देखो हम लोग एक एग्जांपल लेके समझते हैं। अगर कंपाउंड में 100 में लगाया एट द रेट 4%, तो 100 होगा और 4 होगा, यहां से भी 100 होगा और 4 होगा। क्वेश्चन का इंटेलेक्ट देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है। अब यहां से क्या होगा, 4 होगा और 4 का क्या होगा, 0.04। ये कंपाउंड इंटरेस्ट में होगा। ये लोग क्या बोलते हैं कि आप अगर ये पैसा को निकाल के कहीं और डालते हो जो सेम रेट पे आपका पैसा लग रहा है, तो क्या आप ज्यादा कमाएंगे ना सेम कमाएंगे? सेम कमाएंगे। बट सिंपल इंटरेस्ट की अगर हम लोग बात करें, सिंपल इंटरेस्ट अगर आपने किया है 100 एट the rate 4%, तो दो ब्रांचेस निकल के आएंगे 100 और 4, राइट। तो ये 100 से फिर ब्रांचेस निकलेंगे 100 और 4, बट इस 4 से ब्रांचेस नहीं निकलेंगे। तो कंपाउंड इंटरेस्ट में you can not earn more, you can not earn more, but simple interest में क्या होगा, अगर आप ये वाला पैसा लगा के कहीं और लगाओगे तो इस पे आपको 1.04 मिलेगा ना। Are you getting it? आपको इस पे 1.04 मिलेगा। So that is why the statement is true कि आप ज्यादा पैसा नहीं कमा पाओगे अगर आप वो पैसा को निकाल के कहीं और लगाते हो तो, in the case of compound interest. But in the case of simple interest, बताओ तुम लोग क्वेश्चन समझा? क्वेश्चन कितना ट्रिकी है पहले ये समझा, हम दोबारा एक एग्जांपल लेके तुम लोग को समझाता है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोलता है कंपाउंड इंटरेस्ट में जो आपने पैसा अर्न किया तो 100 का कितना हो जाएगा, 104 हो जाएगा। सबको मेरा वॉइस आ रहा है, येस और नो? और आज ऑनलाइन में जो रिप्लाई नहीं करेगा सीधा क्लास से बाहर निकालूंगा मैं। मैं बोलूंगा समझ में आ रहा है नहीं समझ में आ रहा है, येस नो तुरंत तुरंत आना चाहिए आज। देखो तो 100 का 104 हुआ कंपाउंड इंटरेस्ट में। अभी लोग क्या बोलता है, इस पैसा को निकालो यहां से, एक और कहीं पर लगा दो जहां 4% का ब्याज है, तो तुम कहीं और लगाएगा तो क्या होगा, 104 इंटू 1.04, तुम यहां भी लगाएगा तो क्या होगा, इंटू 1.04, तो दोनों में तो कोई क्या हो रहा है, नो चेंज है कि नहीं बताओ, दोनों में क्या होगा बोलो, No change, no change, ठीक है। यही अगर तुम सिंपल इंटरेस्ट का बात करता है तो सिंपल इंटरेस्ट में क्या होगा, 100, यहां पर 104 होगा, फिर क्या होगा, 108 होगा। तो ये जो एक्स्ट्रा जो 4 है इस पे तो 4% नहीं मिला, तो यहां क्या होगा, अगर तुम इसको यहां से निकाल के कहीं और 4% पे डालेगा तो क्या होगा, 104 इंटू, वही तो लिखा है, in case of compound interest you can not earn more if you are withdrawing the money and you are investing the same amount of money at the same rate, but in case of simple interest you will get it. So the statement is true. ठीक है, मैं होता तो मैं इसको गलत करके आता, being very honest. Manish wants to have a fund, Manish wants to have a fund of 10 lakhs in 3 years time from now to buy his dream car. How much approximate money should he fix deposit to get the required amount now if the FD rates are 6.5%? फिर आ गया ना चोमूपंती पे, 10 लाख डिवाइड बाय 1.065 का क्यूब। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 देखो, रोहित, क्वेश्चन नंबर 3 देखो, Rohit invest 2500 at a discount rate of 18% per annum converted monthly for first 3 months followed by an interest rate of 20% per annum converted quarterly for the next 9 months. Calculate the accumulated sum at the end of 3 months and at the end of 1 year. बहुत सिंपल है ये। क्या बोल रहे हैं, 2500 इन्वेस्ट कर रहा है, किस रेट पे इन्वेस्ट कर रहा है, discount. So basically 1 minus 0.18 by converted monthly है ना, तो बाय 12 है ना, टू the power
Twelve into
ना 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 ना, यहां पर अगर मैं करता हूं टू the power minus, ये आपका हो गया एक महीने का, ये आपका हो गया एक महीने का discount factor to the power minus 3 होगा।
Three by two
जल्दी आओ, CM1 बैठो, सेकंड बेंच में बैठो इधर, ठीक है। फिर बोल रहा है interest rate of 20% per annum converted quarterly for the next 9 months, so into क्या होगा बताओ, 1 plus 0.2 by 4 to the power 3 है ना। बोलो सॉल्व करो इसको, कितना आ रहा है,
nine
nine months है ना।
तो 9 मंथ्स मतलब 3 क्वार्टर्स होगा ना। 0.2 को जब 4 से डिवाइड किए तो ये क्या बना, accumulation factor for a quarter, तो 3 क्वार्टर्स के लिए कर रहे हैं।
बोलता है इसके बाद वाला क्वेश्चन में रियल और मनी कब बराबर होगा बताओ तो? जब जे जीरो होगा, है ना। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, यार है इसका आंसर क्वेश्चन नंबर थ्री का। यहां तक सबको समझ में आ रहा है ऑनलाइन में? यस नो फटाफट से रिप्लाई करेंगे, नहीं तो एकदम ऑनलाइन क्लास बंद कर दूंगा मैं, फिर सब लोग बोलेंगे सर आप गुस्सा करते खाली। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव देखो। A company expects to receive a continuous cash flow of 35 lakhs per annum for the next 5 years. It also expects to pay 60 lakh at the end of first year and 40 lakhs at the end of third year. NPV निकालना ऑफ this cash flows, और आपको डिस्काउंटिंग फैक्टर का वो पूरा इक्वेशन दे दिया है। मेरा बात सुनो, तो 35 लैक्स पर एनम है ना, तो इंटीग्रेशन 0 टू 5, रो टी अपना 35 है। अब इसके बाद में अपने डिस्काउंटिंग फैक्टर यूज करते हैं ना, कि जो पेमेंट टाइम टी पे हुआ है उसको जीरो पे लाएंगे, तो अपने को डिस्काउंटिंग फैक्टर ऑलरेडी दे दिया है। क्या दिया है? 1 माइनस 0.01 टी डी टी। तुम समझा? वो जो पूरा जो करते हैं ना exponential minus integration 0 to T delta S D S, वो पूरा ही ये है। तो होल इंटू डी टी करते हैं तो ये अपना इक्वेशन बन गया। इसको सॉल्व करेंगे अपना आंसर आ जाएगा। तो 35 को कर दो बाहर, तो 1 का क्या हो जाएगा T minus 0.01 by two क्या हो जाएगा टी स्क्वायर, 0 से 5, इस पे वैल्यू पुटिंग करिए। इसके बाद पे क्या करना है अपने को 60 lakh at the end of first year, so plus 60 1 minus 0.01 into 1, फिर आएगा 40 lakh plus 40 lakhs at the end of third year, so 1 minus 0.01 into 3। चलो इसको सॉल्व करो, बोलो भाई, ठीक है ना?
क्वेश्चन नंबर 6 देखो। In most of the capital projects income occurs later in time than outgo. Therefore, as the risk discount rate increases, the present value of the project's income reduces by more than the present value of the project's outgo. क्या बोल रहा है? Income occurs later in time than outgo. Therefore, as the risk discount rate increases, the present value of project's income reduces by more than the present value of the project's outgo. Due to this, NPV क्या होगा? बढ़ेगा कि घटेगा? घटेगा, ऑब्वियस बात है। अरे ये सब अगर कहानी नहीं भी लिखा होता तो भी क्या होता? इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा मतलब एनपीवी गिरेगा, ठीक है ना। NPV of the project decreases, C होगा इसका आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 देखो। Using the values given in the table below, calculate the value of 4Q1. तो 4Q1 का मतलब क्या होता है? एक साल का आदमी 4 साल के अंदर मर जाएगा। तो अपने क्या कर सकते हैं, L1 ले सकते हैं नीचे में। L1 अपना कितना है? 99186। और आने वाला 4 साल में कितना लोग मर गया? 62, 38, 30, 24। 62, 38, 30, 24। अगर ये चीज ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो ध्यान देना, 0, 1, 2, 3, 4 और 5। यहां से यहां कितना लोग मर गया बोलो? 62। फिर यहां से यहां, फिर यहां से यहां, फिर यहां से यहां 24।
वन माइनस वी करके नहीं कर सकते।
हाँ वैसे भी कर सकते हैं, एक ही बात है, ठीक है ना। देख लो इसको। इंडियन इंस्टीट्यूट में पास होने के लिए चाहिए 50, अगर 14 एमसीक्यू राइट हो गया तो 28 तो यहां आ गया, समझा? 28 नंबर तो यही आ गया, बाकी तुमको चाहिए 22 नंबर, ठीक है ना। तो एक दो प्रैक्टिकल राइट होगा तो हो जाएगा।
चौदह में अट्ठाईस ही भी ज़्यादा है, तो चार चार मार्क्स।
इस बार से बढ़ा दिया ना एमसीक्यू का मार्क्स।
अब तो 100% हो गया ओबीए, समझा? ओबीए का पावर तुम लोग नहीं जानता है, 2.5 महीना रिजल्ट के लिए वेट नहीं करना पड़ेगा। अब ये लोग 40 दिन के अंदर रिजल्ट निकालेगा बोला है, तो क्या होगा अब समझो। अब जैसे मान लो नवंबर वाला में एग्जाम देगा, तो नवंबर एंड में एग्जाम हो रहा है तो, तो जनवरी फर्स्ट वीक में रिजल्ट निकाल देगा। तुम जब तक मुंह हाथ धोएगा, ठीक है, फ्रेश होगा, देखेगा रिजल्ट आ गया, फिर तुम प्लान कर पाएगा ना, तो चर्निंग ज्यादा होगा एग्जाम्स में। फिर क्या करेगा, CM1 दे देगा, फिर 3 महीना बाद CS1, फिर CS2, फिर CM2। देखा हम लोग का भी रेवेन्यू 4 गुना, डबल डबल पढ़ाना है पढ़ा देंगे, उसमें क्या है, ठीक है।
ये ला हुआ, चलो आओ। इसके बाद question number 8, a life insurance policy pays a benefit of INR 5 lakh at the end of policy year of death of a life age exactly 55 years, provided that death occurs after exact age 60. ठीक है, तो कौन सा टाइप का पॉलिसी है? End of year of death. Actually इसमें 40 मार्क्स का MCQ, I am really sorry, 40 marks का है। End of year of death of a life age exactly 55 years, तो अभी उसका एज कितना है? 55। तो डेफर्ड पीरियड कितना है? 5 साल है। EPV of the benefit assuming that the effective annual rate of interest is 4%, AM92 ultimate. तो कैसे करेंगे बताओ? तो 5 लैक्स का जो बेनिफिट है वो बोलो क्या होगा?
पाँच साल
5P 55 A 60 है ना? सॉल्व करो उसको। V to the power 5 भी होगा
होल लाइफ कैसे होगा?
भाई, डेफर्ड होल लाइफ है ना, बोल रहे हैं ना 5 साल बाद मरेगा तो कभी पैसा मिलेगा end of the year of death.
इसमें बोला ना डेथ तो एग्जैक्ट सिक्सटी में ही हो रहा है, यही लिखा है।
ये कहां बोल रहा है?
लिखा है ना
आफ्टर एग्जैक्ट एज 60।
आफ्टर।
समझ में आया सबको यहां तक? यस और नो फटाफट से हाँ, बोलिए, हाँ या ना। क्वेश्चन नंबर 9 पे आइए। एग्जाम में एकदम भी डरना नहीं है, समझ में आया ना? एकदम लंबा सांस लेगा और एकदम रिलैक्स करेगा एग्जाम में। और नेट वेट का स्पीड वगैरह पहले से ही चेक कर लेना, ठीक है। ज़्यादा करके Excel को यूज़ करना है एज अ कैलकुलेटर, जितना सारा डिफॉल्ट मॉडल्स बना सकता है बना लो, ठीक है ना। और चीटिंग बिल्कुल मत करना, अगर चीटिंग किया तो 2 साल के लिए बैन हो जाएगा, बात याद रखना। चीटिंग बिल्कुल मत करना, बचपना बुद्धि मत दिखाना कि हाँ हम ये आंसर कंफर्म कर लेते हैं, पूछ लेते हैं, वो सिमिलैरिटी आ जाएगा। मैंने आज जैसे मैं तुमको बताता हूँ चीटिंग क्या होता है, तुम लोग को तो लगेगा तुम लोग कुछ नहीं होगा, बट होता क्या है, जैसे मान लो तुम जब सामने वाले से पूछेगा ना तो वही पैटर्न में आ जाता है। आज जैसे हम लोग जब ब्लॉग बनाते हैं तो स-, हम लोग को, हम जब किसी को भेजे अपना डिजाइनर को क्या पैसा बनाइए, तो वो उसका एक पिंच आ जाता है, तो देख के ही समझ में आ जाता है कि कॉपी किया हुआ है, ठीक है।
Question number 9, a man age exactly 40 years buys a special 25 years endowment insurance policy that pays INR 3 lakh on maturity. ठीक है, सो क्या है, एन मेरा कितना है 25, एक्स मेरा कितना है 40, एंड मेरा सम एश्योर्ड कितना है बोलो 3 lakhs. The man pays a premium, तो प्रीमियम कितना है मेरा, प्रीमियम कितना है मेरा 6700 at the start of each year throughout the 25 years or until death if it happens first. Should that happen, all premium paid so far are returned without interest. देखो ये लोग क्या बोल रहे हैं, should that happen, all premium paid so far are returned without interest. बहुत सिंपल है ये तो, 25 साल का प्रोडक्ट है और सेलेक्ट मोर्टेलिटी और 4% बोला है, ध्यान देना इसमें आरओपी का क्वेश्चन है, रिटर्न ऑफ प्रीमियम। देखो सबसे पहले एज ग्राफ 40, 41, 42, 43 डॉट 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 65, यहां पर आ जाएगा 0 1 2 3 डॉट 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 25। अब मेरा बात ध्यान सुनना, यहां वो एक प्रीमियम दे रहा है, पहला साल में मरेगा तो पी, दूसरा साल में मरेगा तो टू पी थ्री पी, यहां पर क्या होगा 25 पी। और अगर यहां पर मर जाएगा, I sorry, I am, I am really sorry, I am really sorry, अगर मान लो वो तुम्हारा यहां कहीं मरता है, यहां कहीं मरता है मतलब यहां पर क्या था, वो जिंदा था, और अगर यहां जिंदा था तो कितना मिलेगा, 3 लाख, 30 लाख हो गया ये, ठीक है ना। वही क्वेश्चन में बोला है, देखो buys a special 25 years endowment that pays 3 lakh on maturity, और अगर पहले मर जाएगा तो पी टू पी ऐसे करके विदाउट इंटरेस्ट बोल रहा है। यही अगर विथ इंटरेस्ट बोलता तो क्या होता, विथ इंटरेस्ट बोलता तो क्या होता मैं बताता हूं। जैसे मान लो, मान लेंगे ये कि हम लोग का जो डेथ हो रहा है वो मिडिल ऑफ द ईयर पे हो रहा है, तो आपने पी जो पेमेंट किया वो स्टार्ट ऑफ द ईयर पे किया, तो स्टार्ट ऑफ द ईयर पे जो पी पेमेंट किया इसको अपने करेंगे into one plus I to the power 0.5, फिर प्लस जो अपने करेंगे, मैंने ये वाला देखो चीज समझो, ये वाला जो पी है इसको मैंने मिडिल ऑफ द ईयर पे लेके, अब इसमें तुमको देखना पड़ेगा कि पहला साल में मरेगा तो ये होगा, दूसरा साल में मरेगा अगर, ये पहला साल में मरने का है, दूसरा साल में अगर मरेगा तो पहला वाला पी तुम्हारा जाएगा यहां तक और ये वाला पी जाएगा तुम्हारा यहां तक। तो अगर ये फर्स्ट ईयर का हो गया, दूसरा साल में अगर मरेगा तो क्या होगा, P into one plus I to the power one point five plus P into one plus I to the power 0.5।
You have uh, middle of the year
Assuming middle of the year deaths, नहीं तो और कैसे करेगा, कहां अज्यूम करेगा बता, एंड ऑफ ईयर क्यों मानेंगे हम?
end of year one
अगर मान ले पूरा साल है तो थ्रू आउट दे रही तो डेथ्स होगा ना, ऐसा जरूरी थोड़ी कि सारे लोग साल के एंड में जाके मरेंगे, ठीक है।
और इसमें ये ब्रेक हो जाएगा लाइक
तीन लाख हो जाएगा आपका प्योर एंडोमेंट।
तीन लाख तो प्योर एंडोमेंट है ही, और ये वाला जो है ये तुम्हारा इंक्रीजिंग टर्म इंश्योरेंस हो गया, ठीक है ना। हाँ तो करो इसको सॉल्व करो, तो क्या बनेगा इसमें,
Sixty seven hundred A D forty select
इसमें क्या बनेगा थ्री लैक्स, और सेलेक्ट मोर्टेलिटी भूल मत जाना, सेलेक्ट मोर्टेलिटी भूल गया मतलब गया, कहानी खत्म। D sixty five by D forty select, ठीक है, और डेथ बेनिफिट आएगा जो प्रीमियम है इनटू आई ए, ठीक है, forty select one twenty five, है ना। तो आई ए फोर्टी सेलेक्ट वन, एसी चलाओ, twenty five is equal to I A forty select minus V to the power twenty five, twenty five P forty select I A, क्या होगा बताओ, सिक्सटी फाइव, ठीक है ना।
सिक्सटी मतलब वो रहता है ना, twenty five into A sixty five.
हम तो चेक कर रहे थे तुम लोग को।
इसमें तो आप डी भी लगा सकते हो, डी सिक्सटी फाइव करेगा
आई ए सिक्सटी फाइव प्लस क्या होगा बताओ,
plus twenty five into A sixty five.
ये सब सेलेक्ट होगा ना, बिना सेलेक्ट होगा, ठीक है।
पहला अच्छा, इसमें अगर पहला साल में मरेगा तो भी इसको सिक्सटी सेवन हंड्रेड तो मिलेगा ही।
हाँ पहला साल में देखो विदाउट प्रीमियम तो बेसिकली विदाउट इंटरेस्ट तो बहुत इजी है। पहला साल में होगा sixty seven hundred into one, दूसरा साल में होगा sixty seven hundred into two, तीसरा साल में होगा इंटू थ्री। यार क्वेश्चन में कुछ भी बोल सकता है। अगर क्वेश्चन में तेरा बोलता है end of the year premium दे रहा है तो पहला साल में कुछ नहीं मिलेगा, दूसरा साल में इंटू वन इंटू टू ऐसे करके जाएगा।
क्या फर्क आता है इसमें?
हाँ
इसमें क्या फर्क आता है उसमें से? अगर एंड ऑफ the year होता तो फिर मैं premium payment
end of the year फिर इसमें तुमको एक साल आगे जाना पड़ेगा,
कैसे जाएंगे?
वीपीएक्स खाली मल्टीप्लाई करेगा और ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा और ये फोर्टी वन हो जाएगा, हो गया।
ये फोर्टी
कुछ तुम समझ नहीं रहे, इसमें तुमको बेसिक समझना पड़ेगा। फोर्टी वन का एज है, ट्वेंटी फोर ईयर्स का है, तो पहला साल में क्या हो रहा है, P two P three P हो गया और क्या, और एक वीपीएक्स करेंगे।
ये तो end of year of death ही है ना।
हाँ मैं बता रहा हूं, अगर premium end of the year पे मिलेगा तो क्या होगा, तो पहला साल में मरने से तो कुछ नहीं मिलेगा ना, जीरो मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट आओ क्वेश्चन नंबर टेन पे आओ।
A fund of 10 lakhs earns an interest of 5% per annum effective. The fund has to be divided into its 10,000 members aged 40 now if they survive to age 60. ठीक है, तो ये बहुत सिंपल है। 10 लाख रुपया को पहले आप अक्यूमुलेट कर दो, 1.05 टू द पावर 20 इंटू,
ट्वेंटी पी।
गलत गलत, डिवाइड होगा।
अच्छा हाँ, डिवाइड।
समझो इसका मतलब। देखो आज के दिन पे कितने मेंबर्स हैं, देखो ये जो है ना अपने क्या कर रहे हैं, और यहां पर ये भी आएगा, आ, कम लोग से डिवाइड होगा, हाँ इंटू टेन थाउजेंड। चीज समझो, अगर बोलता है सबको मिलेगा, अगर वो मर भी गए तो भी उसके फैमिली मेंबर्स को मिल जाएगा। बट यहां पर क्या हो रहा है, दस हजार लोग हैं, ठीक है, सब लोग तो सर्वाइव नहीं करेंगे बीस साल, हो सकता है एट्टी परसेंट लोग सर्वाइव करें, तो यहां पर तो आठ हजार लोग ही आएंगे ना, तो ये एट्टी परसेंट जो है ये क्या है, ये है ये वाला कि कितने लोग सर्वाइव करेंगे, एक्सपेक्टेड सर्वाइवर को पैसा मिलेगा। तो मैं क्या कर रहा हूं, आज कितने लोग जिंदा हैं into survival probability for twenty years, माने उस समय कितने लोग जिंदा रहेंगे, उस समय कितने लोग जिंदा रहेंगे और उस समय मेरा फंड का वैल्यू क्या होगा, तो उस समय जो फंड का वैल्यू रहेगा डिवाइड बाय उस समय कितने लोग जिंदा रहेंगे। ठीक है, सॉल्व करो उसको।
अच्छा जब हम लोग अ, वो करते हैं पीवीए पूल करते हैं तो प्रोबेबिलिटी को इंटू करते हैं और जब अक्यूमुलेट करते हैं तो इसको डिवाइड करते हैं।
हाँ हाँ हाँ, अरे ये बेसिकली अक्यूमुलेशन फैक्टर है कंटिजेंसीज में, one plus I to the power N by N P X, यही तो होता है ना, क्योंकि डिस्काउंटिंग फैक्टर होता है V to the power N N P X, so one by this. ठीक है, नेक्स्ट आओ।
सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है, अक्यूमुलेट का।
हम्म हम्म करो।
अपने को बोला एस फिफ्टी फाइव टेन, ये अपने को निकालने बोला है, ठीक है। तो S fifty five ten is what, A fifty five ten, ठीक है ना, into one plus I to the power ten by ten P fifty five.
Sir but capital S से तो टर्म इंश्योरेंस स्कीम होगा, मतलब एंडाउमेंट इंश्योरेंस।
नहीं नहीं, वो देख के वैसा लग रहा है, स्मॉल ही है वो।
सर इसका वैल्यू कैसे निकालेंगे? ए
कैपिटल में तो नहीं है एस का वैसा कुछ नोटेशन
नहीं। था ना सर। हाँ।
नहीं,
देख लेते अभी जिसमें
नहीं उसमें स्मॉल एस ही था।
अरे हाँ वो एस वो छोटा एस ही है, वो एक ही है।
वही छोटा
उसमें शायद मोस्टली आई के संग एस लगा होगा, अलग से तो एस का नहीं है।
एस का नहीं है।
अरे वो बड़ा एस को बहुत जगह सम अश्योर्ड गिनते हैं ना, तो मे बी वो
नहीं क्योंकि इधर कैपिटल एस था इसलिए।
नहीं नहीं, एक मिनट, कैपिटल एस नहीं है, बस तुम देखना आई के संग एस है उसका मतलब बन सकता है, बट कैपिटल एस जहाँ तक मेरे को आइडिया नहीं है ऐसा कोई नोटेशन, ठीक है।
इसमें तो प्लस वन करना पड़ेगा ना ए फिफ्टी फाइव टेन को ए डी निकालना पड़ेगा P M P F A पे।
पी एफ ए है ना, हाँ, तो प्लस वन खाली करने से नहीं होगा, तुमको पहले इसको ब्रेक करना होगा।
एक्सपैंड कर।
So this is A fifty five minus V to the power ten, ten P fifty five A sixty five, फिर इसको तुम करेगा A due fifty five minus one, और मेल फीमेल देख लेना भाई,
नहीं पी एफ ए ही है फीमेल।
ये पूरा चीज को फिर जो है उससे मल्टीप्लाई करेंगे। मैंने अब ना तुम लोग का जो I F O A का जो पेपर आएगा ना उसमें you can expect more of ना कमेंट बेस्ड क्वेश्चंस। मैंने तुमको पेपर देख के प्रैक्टिकल लगेगा बट उसमें कमेंटिंग का भी एक अच्छा खासा रोल रहेगा। तो रीड ऑल द कमेंट्स, सारा एक्सप्लेनेशंस वो सब रीड करना पड़ेगा तुम लोग को, ठीक है ना। इसके बाद question number 12, a husband and wife are both age 65 exact. तो हम लोग का एज कितना हो गया, 65। Upon wife's death, husband will receive rupees 20,000 per annum payable annually in advance for the rest of his life, starting from the end of the year of wife's death, provided her death occurs in the next 10 years. ठीक है, हस्बैंड का है पीएमए, वाइफ का है पीएफए, 4% इंटरेस्ट है। क्या बोल रहे हैं? हस्बैंड वाइफ दोनों का एज है 65, upon wife's death husband will receive rupees 20,000 per annum payable annually in advance for the rest of his life starting from the end of the year of the wife's death, provided her death occurs in the next 10 years. ये कंडीशन डाल दिया है, provided her death occurs in the next 10 years. माने अगर, अ, पहले तो अपने को लगा रिवर्सनरी है, बट रिवर्सनरी में कंडीशन क्या डाल दिया है कि डेथ होगा वाइफ का 10 साल के अंदर।
हस्बैंड को दस साल जियाएँगे फिर वहाँ पे उसका होल लाइफ कर देंगे।
क्या
हस्बैंड को दस साल जियाएँगे फिर उसका होल लाइफ कर देंगे।
दस साल जाएँगे और वाइफ को भी टेन ईयर टेन क्यू सिक्सटी फाइव है।
नहीं वो तो टाइम वाइफ मर गई।
ऐसे कर सकते हैं ना, तुम नॉर्मल रिवर्सनरी एनुइटी करो, माइनस कर दो 10 साल आगे का रिवर्सनरी एनुइटी।
हाँ।
नहीं जो अमाउंट है आप हस्बैंड को दस साल जियाओ फिर उसका होल लाइफ कर दो। वाइफ नहीं वाइफ का तो प्रोबेबिलिटी गिवन है ना दस साल में मरी हंड्रेड परसेंट ही श्योर है।
वाइफ का डेथ का तो
कैसे पता तुमको, क्या बोल रहे हो तुम?
प्रोवाइडेड अकर्स इन नेक्स्ट हाँ तो फिर टेन क्यू सिक्सटी फाइव
इसको ऐसे नहीं होगा, इसको अपने को करना पड़ेगा नॉर्मल रिवर्सनरी एनुइटी माइनस 10 साल बाद का रिवर्सनरी एनुइटी, क्योंकि 10 साल बाद अगर दोनों जिंदा हैं तब तो कोई मतलब ही नहीं है ना।
बट दस साल में मर ही रही है बोला मैंने।
कहां बोला ऐसा?
Provided that she dies in next ten years.
वो Condition है सर।
कंडीशन है वो तो, provided her death occurs in the next 10 years.
Only if
तो देखो, सो अपने क्या कर सकते हैं, A due 65 male minus A due 65 65, ये हो गया नॉर्मल रिवर्जनरी एनुइटी माइनस अब अपने करेंगे V to the power 10, 10 P 65 65, A due 75 M minus A due 75 75। क्यों बोलो तो बेसिकली ये अपने को बेनिफिट आज से कभी भी मरे तो माइनस वो पार्ट जो बेनिफिट मेरे को नहीं मिलेगा। माने अगर 75 पे दोनों जन जिंदा है तब पॉलिसी खत्म है, पॉलिसी पूरा खत्म है। माने मेरे को ये चाहिए कि पूरा माने नॉर्मल रिवर्जनरी एनुइटी माइनस वो वाला पार्ट जिसमें बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो इस पार्ट में तो बेनिफिट नहीं मिलेगा ना। अगर एक बात बताओ, दोनों का एज अगर 75 हो गया उसके बाद तो कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा ना। तुम लोग समझो, बोल क्या रहा है, बोला 10 साल के अंदर मरना पड़ेगा, तो ये पूरा माइनस वो पार्ट जिसमें बेनिफिट नहीं मिलेगा। बेनिफिट कौन से पार्ट में नहीं मिलेगा? अगर दोनों जन 10 साल जी जाते हैं तो। अगर दोनों जन 10 साल जी जाएँगे तो बेनिफिट नहीं मिलेगा।
तो ट्वेंटी थाउजेंड कहाँ है?
ट्वेंटी थाउजेंड बाहर में है, तुमको दिख नहीं रहा है। ट्वेंटी थाउजेंड एकदम बाहर में है। हाँ नहीं, ये जब आ जाएगा ना फाइनल वैल्यू, फिर उसमें हम लोग करेंगे ट्वेंटी थाउजेंड। पूरा माइनस वो पार्ट जिसमें बेनिफिट नहीं मिलेगा।
Twenty thousand into ten P sixty five into ten
क्या चीज?
Twenty thousand into ten P sixty five into ten Q sixty five into annuity into sixty five six seventy five
और अगर उल्टा हो गया तो
माइनस
करना ऐसे ही पड़ेगा तुमको, पूरा माइनस दोनों को जिया के रिवर्जनरी।
अगर नहीं मरेगी।
ठीक है,
पर सर हम लोग को हस्बैंड से तो फर्क पड़ता नहीं है, उसको क्यों जिया रहे हो?
मतलब
भी तो जीना होगा ना, वो जिएगा तो तो इसको पैसा मिलेगा।
सॉल्व करो। क्वेश्चन नंबर थर्टीन होगा ना। At the beginning of a year a life insurance company had a portfolio of five thousand female pensioners. क्या बोल रहे हैं? फाइव थाउजेंड फीमेल पेंशनर्स है उसके पास, all age exactly sixty. Each pensioner in the portfolio receives an annual income of INR ten thousand paid in arrears. ठीक है, सो एनुअल इनकम कितना है इनका? Ten thousand. The company maintains net premium reserves calculated based on PFA 92C20. During that year, nine pensioners, during that year, nine pensioners died. What will be a mortality loss or profit and how much? ठीक है, फाइव थाउजेंड पेंशनर्स है, सबका एज है सिक्सटी, एनुअल इनकम अरियर्स में मिल रहा है। ठीक है, तो अपने को करना है सिक्सटी से सिक्सटी वन का ना, तो सबसे पहले तो ईयर एंड का रिजर्व बनाना पड़ेगा। तो ईयर एंड का रिजर्व क्या बनाएंगे? टेन थाउजेंड क्या होगा बताओ? ए है ना सिक्सटी वन, ठीक है, फीमेल का रिजर्व बना रहे हैं V one. Year and reserve क्या होगा एक साल के बाद?
एक साल के बाद
अभी वो लोग का एज कितना है? 60। यहां पर रिजर्व बना रहे हैं क्योंकि इस साल का एमपीएमएल निकालना है, तो ये वाला पेमेंट तो हो गया होगा ना। अब अपने सोचेंगे ये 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 सब पेमेंट के बारे में अरियर्स में जो हो रहा है, तो A sixty one into ten thousand का बेनिफिट मिल रहा है। अब उसके बाद में डीएसएआर, तो डीएसएआर अगर मरेगा तो क्या होगा पहले ये बताओ, मरेगा तो क्या देना है? मरेगा तो कुछ भी नहीं देना है, माइनस जिएगा तो क्या करना है? एक तो रिजर्व बनाएंगे we one, और जो ईयर एंड मतलब ये वाला जो पेमेंट है दस हजार रुपए का, ये भी देना पड़ेगा, ये अगर जिएगा तो, तो ये मेरा डीएसएआर हो गया।
कितना
उसके बाद में एक्चुअल डेथ स्ट्रेन क्या होगा? नाइन इंटू डीएसएआर, और एक्सपेक्टेड डेथ स्ट्रेन क्या होगा? कितना लोग था?
Five thousand
Five thousand into Q sixty into DSAR. Solve करिए,
प्रीमियम
सॉल्व करिए।
सर, हम लोग रिकर्सिव वाला अप्रोच मोर्टेलिटी प्रॉफिट में कब यूज करते हैं?
हम्म, रिकर्सिव वाला
अप्रोच
नहीं, वो तुम्हारा जब हम लोग को मोर्टेलिटी में नहीं यूज करते, वो जब हम लोग को बोलते हैं टोटल प्रॉफिट या फिर टोटल लॉस निकालने, उसमें हम लोग करते हैं कि हमारे पास जो रिजर्व है उसमें प्रीमियम आया, एक्सपेंस गया, उसको एक साल आगे लेके जाएंगे तो हम लोग का आएगा फंड्स अवेलेबल। और जो हम लोग का आरएचएस जो होता है, जो लोग भी मर जाएंगे, जैसे जो लोग भी मर जाएंगे वो लोग को हम लोग सम एश्योर्ड देंगे, और जो लोग भी जिएंगे, जो लोग भी जिएंगे वो लोग को हम लोग रिजर्व बना के देंगे। तो ये मेरा हो गया फंड्स रिक्वायर्ड। फिर हम लोग करेंगे F A minus F R, तो इससे मेरा आएगा टोटल प्रॉफिट या फिर टोटल लॉस। और इसका तीन एस्पेक्ट होता है, एक होता है expense profit expense loss, interest profit interest loss, और एक होता है मोर्टेलिटी प्रॉफिट या फिर मोर्टेलिटी लॉस। मोस्टली तुम लोग का क्वेश्चन में क्या आएगा, ये वाला पार्ट जो है ना इसमें कोई चेंज नहीं रहेगा, तो एक्सपेंस की वजह से कुछ नहीं रहेगा, तो तुम लोग को ये भी निकालना पड़ेगा नॉर्मल मेथड से, फिर तुम लोग बैलेंस आउट करके ये निकाल सकता है, ठीक है।
तो इसके लिए पहले हम लोग को प्रोस्पेक्टिव मेथड से वो निकालना ही पड़ेगा।
हाँ हाँ हाँ, हम्म,
ये इक्वेट करके हो जाएगा।
एक्सपेंस प्रॉफिट लॉस मोस्टली कुछ होता नहीं है, मतलब तुमको बोलेगा ना कि expected change in the expense is zero, मैंने तुमने एक्सपेक्ट किया था पचास लगेगा, पचास ही लगा, तो एक्सपेंस की वजह से कोई प्रॉफिट लॉस नहीं होता मोस्टली। और अगर ये होगा भी ना तो भी तुमको कैलकुलेटेड दे देगा। अभी तक मैंने एक भी समय ऐसा नहीं देखा जिसमें एक्सपेंस की वजह से लोग कैलकुलेट करने बोले हैं।
इंटरेस्ट हम लोग को निकालना था मोर्टेलिटी हम लोग निकालना
मैम सर ये तो रिजर्व वन पे निकालेंगे ना।
हाँ मोर्टेलिटी
हाँ, वन, एक साल का कर रहे हैं ना, जीरो से वन का, एक साल का कर रहे हैं।
इंटरेस्ट प्रॉफिट निकाले थे इसको इंटरेस्ट
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो,
और total loss
a multiple decrement model having multiple states healthy, sick and dead provide sickness benefit during the period of sickness. तो कौन-कौन सा स्टेट बोल रहे हैं? हेल्दी, सिक और डेड, ठीक है। Adding lapse state in the model would change the expected present value of sickness benefit by increasing the EPV of the benefit payment, decreasing the EPV of the benefit payment. क्या होगा बताओ? लैप्स का मतलब क्या होता है? पॉलिसी अब काम नहीं रहा, तो पॉलिसी अगर, अगर लैप्स स्टेट को हम लोग इसमें पहले हम लोग क्या अज्यूम कर रहे थे, सौ के सौ पॉलिसी होल्डर्स एक्टिव है, राइट। तो अब क्या होगा, अगर मान लो लैप्स रेट टेन परसेंट मानते हैं तो दस परसेंट पॉलिसी मतलब नब्बे लोग ही एक्टिव रहेंगे, तो क्या होगा इसमें बताओ? सिकनेस जो बेनिफिट देना होगा वो नब्बे लोग को ही देना होगा, सौ लोग को नहीं देना होगा, तो decreasing the EPV of the benefit payment, ठीक है। चलो सॉल्व करो इसके पहले वाला क्वेश्चन को। इसके बाद में थ्योरी तो तुम लोग खुद से पढ़ लेना, रीड कर लेना। एक क्वेश्चन है फिफ्टीन का पार्ट टू, 15 का पार्ट 2, ठीक है। With information provided and assuming that all forces of decrement are constant over individual years of age, calculate the first line of double decrement table. मैंने अपने को वो बनाने बोल रहा है for mortality and sickness. The independent force of sickness for the year of age from 50 to 51. तो force of sickness ये कितना अपने को दे दिया है, सिकनेस का फोर्स को सिग्मा मान लेते हैं, ठीक है। तो सिग्मा अपने को कितना दे दिया है, 0.075। Independent force of mortality for the same year of age is 80% of the force of mortality. तो ELT 15 का पहले देख लो, क्या देखेंगे ELT 15 से मेल से क्या देखेंगे, Q ना म्यू, Q देखेंगे, Q को पहले म्यू में कन्वर्ट करेंगे। तो बेसिकली फॉर्मूला क्या होता है, 1 minus Q is e to the power minus mu. तो ये Q देखो 50 वाला, 1 से माइनस करो, म्यू निकालो, बट ये जो म्यू है ये नहीं अपना, independent force of mortality for the same year of age is 80%। तो ये जो अपने निकालेंगे म्यू, इसको अपने को फिर क्या करना पड़ेगा, बोलो, 80% से मल्टीप्लाई करके अपने निकालेंगे म्यू स्टार, ठीक है। हम देख लेते हैं ये लोग किसमें मल्टीप्लाई किया है, हाँ ये लोग वही किया है, मैंने म्यू निकाल के फिर उसका 80% किया है, ठीक है। फिर तो बहुत इजी है, तुम लोग क्या क्या निकालेगा बताओ, तुम लोग क्या क्या निकालेगा,
ए क्यू
सबसे पहले तुम लोग क्या निकालेगा, A P fifty is what, e to the power minus mu plus sigma, फिर निकालेगा A Q fifty which is what, 1 minus A P fifty, फिर क्या निकालेगा बताओ,
दोनों का
ए पी फिफ्टी वन निकालेंगे
ए क्यू फिफ्टी डी, ये कैसे निकलेगा,
Mu by mu plus
mu star by
mu by mu plus, हाँ बोलो,
one minus E to the power
one minus
1 minus A P one by A Q basically, right.
हाँ।
Similarly वो भी निकाल लेगा और फिर क्या करेगा, रेडिक्स दिया हुआ मल्टीप्लाई कर लेगा। चलो इसको सॉल्व करो। जब भी सिंगल लाइन बोलता है ना तो तुम लोग 51 का भी एल एक्स निकाल दिया करो, A L X, like A L fifty, A D death के वजह से, ए डी सिकनेस के वजह से, फिर नीचे वाला भी निकाल दिया करो। इसको सॉल्व कर लो, अभी ये इजी है, समझ में आया सबको ये ला, यस और नो? फटाफट से चैट बॉक्स में बताइए। ये वाला सॉल्व करोगे, इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 20 करोगे क्लास वर्क में। मैं 10 मिनट का टाइम दे रहा हूं।
ठीक है, फटाफट से करो इसको।
चलो आओ
नाइन एटीन सेवन आया।
क्वेश्चन नंबर 20 देखो। A whole life assurance contract under which the sum assured is 50,000 is payable immediately on death. So sum assured हम लोग का है 50,000 is payable immediately on death, is issued to a life aged exactly 35 years. ठीक है, using AM92 select mortality. So AM92 select mortality at the rate what? 6%. We need to calculate the EPV of the benefits and the variance of the present value of the benefits. तो इसमें जैसे देखो 3 नंबर का है ना, तो बेसिक तरीके से करने से भी हो जाएगा। सो 5000 A bar 35 और वेरिएंस के लिए क्या होगा, 5000 का स्क्वायर
सर सिलेक्ट है शायद। सिलेक्ट है।
सेलेक्ट है, हाँ ठीक है, 5000 का स्क्वायर
Fifty thousand.
क्या
Fifty thousand.
ये लोग गलत, अच्छा यार गलत मिसप्रिंट हुआ ये लोग का। मैं 50,000 का square 2 A bar 35 select minus A bar 35 select का स्क्वायर।
ये thirty five two A bar thirty five select कैसे निकाल लिया?
क्यों,
मतलब ये इसका डायरेक्ट वैल्यू तो आपको मिलेगा नहीं।
क्यों नहीं मिलेगा?
Zero six square.
1.06 स्क्वायर नहीं होगा, 1.06 इंटू टू ए थर्टी फाइव सेलेक्ट हो गया।
To the power zero point five नहीं होगा।
क्यों होगा? अरे जब तुम उसको नॉर्मलाइज करता है तो क्या करते हैं, 1 plus I to the power 0.5 करते हैं ना, तो यहाँ इसका स्क्वायर करेगा तो क्या होगा, 1 प्लस आई होगा
आप टू ए थर्टी फाइव का कर रहे थे और टू ए थर्टी फाइव को तो वही करते हैं ना, वन पॉइंट जीरो सिक्स।
बस। टू ए थर्टी फाइव तो आपको वैल्यू मिलेगा डायरेक्ट, कौन सा टेबल बोला है, सेलेक्ट है ना, ये तो आपको डायरेक्ट वैल्यू मिलेगा ए एम नाइनटी टू से।
डायरेक्ट आ जाएगा।
ठीक है, ठीक है ये वाला, हाँ बोलो, चलो क्वेश्चन नंबर 18 में आओ।
पाँच साल का
नहीं पाँच पाँच
ये
A life insurance company sells decreasing term assurance policies with an initial sum assured of one lakh fifty thousand. So हम लोग का जो बेसिक सम एश्योर्ड है वो कितना है? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। और हम लोग को एक्स कितना दे दिया है? फिफ्टी। और हम लोग को एन कितना दे दिया है? Ten. And the sum assured decreases by ten thousand. So decreasing है कितना से? Ten thousand at the start of each year from year two onwards. तो पहला साल को क्या लिखेंगे? One lakh sixty minus ten thousand into one, one lakh sixty minus ten thousand into two and so on.
Decreasing तो सेकेंड ईयर के स्टार्ट से हो गया।
तुमको फॉर्म में एक्सप्रेस करना पड़ेगा ना उसको। पहला साल डेढ़ लाख है तो डेढ़ लाख को कैसे लिखेगा? जब भी घटता है तो बढ़ा के लिखते हैं ना। The benefit is payable immediately on death
अरे नहीं सर, मैं बोल रहा हूँ आप फर्स्ट ईयर को ही वन सिक्सटी माइनस टेन क्यों दिखा, मतलब सेकेंड ईयर को वन सिक्सटी माइनस टेन क्यों दिखा रहे हो?
into two है।
हाँ, मतलब इंटू टू क्यों क्योंकि दिखा
पहला साल, मेरा बात सुनो, मेरा बात सुनो, पहला साल वन फिफ्टी है, फिर वन फोर्टी है, फिर वन थर्टी है।
फिर भी वन फिफ्टी है ना, डिक्रीज तो सेकेंड ईयर के स्टार्ट से हो रहा है।
वही तो मैं तेरे को बता रहा हूँ, हमेशा ऐसे ही होता है क्वेश्चन में, तुम कंफ्यूज कर रहे हैं। पहला वन फिफ्टी है, फिर वन फोर्टी है, फिर वन थर्टी है,
अभी दस हजार तो सेकेंड ईयर में डिक्रीज हुआ है।
अच्छा हाँ ठीक है।
ठीक है। तो इसको तुम कैसे लिखेगा? One sixty minus ten into one and so on, ऐसे करके लिखेगा ना। लेवल माइनस इंक्रीज में।
ठीक है वो
Benefit is payable immediately on death. Premiums are payable annually in advance throughout the term of the policy. Assumption बोला है अल्टीमेट मोर्टालिटी, इनिशियल एक्सपेंस बोला है 300, रिन्यूअल एक्सपेंस बोला है 43 at the start of each except first, claim expenses 400 and interest अपने को 4% बोला है। अपने को सबसे पहले बोला है फ्यूचर लॉस रैंडम वेरिएबल लिखने। ये क्वेश्चन बहुत इजी है। सबसे पहले अपने को बोला है फ्यूचर लॉस रैंडम वेरिएबल बनाइए, ठीक है। तो इसके लिए जो हम लोग करेंगे, अब देखो के फिफ्टी अगर टेन से कम है तो क्या होगा, ध्यान देना। इसमें ही हम लोग वो क्लेम एक्सपेंस ऐड कर दिए, minus ten thousand into K fifty, माने जितना साल जिएगा बेसिकली, समझा? के फिफ्टी मतलब कि आप कितना साल जियोगे, इसलिए वन फिफ्टी माइनस टेन थाउजेंड है, चीज समझो। अब तुम अगर जीरो और वन के बीच में मरेगा तो के फिफ्टी वैल्यू क्या लेगा? जीरो। अगर तुम वन और टू के बीच में मरेगा तो के फिफ्टी वैल्यू क्या लेगा? वन। तो यहां पर ये लोग क्या बोलता है, K fifty will start from what, zero one two ऐसे ऐसे करके जाएगा। ये चीज समझो, वो लोग क्या किया है, जीरो वन टू थ्री ऐसे करके जाएगा। मतलब जब आप जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फिफ्टी, समझ रहे हैं बात को, ठीक है।
V to the power T fifty plus three hundred plus forty three A K fifty. क्यों के फिफ्टी? क्योंकि पहला साल नहीं है ना, तो एक साल जिएगा तो एक रिन्यूअल, दो साल जिएगा तो दो renewal and so on. Minus में आएगा premium which is paid in advance A due K fifty plus one, ठीक है। Now if K fifty is greater than ten तो क्या होगा, खाली थ्री हंड्रेड होगा प्लस फोर्टी थ्री टाइम्स रिन्यूअल होगा, सॉरी फोर्टी थ्री का रिन्यूअल होगा नाइन टाइम्स, ठीक है, और दस बार मैं प्रीमियम कलेक्ट करूंगा पी ए डी यू टेन, क्योंकि बेनिफिट तो कुछ देना नहीं था, अगर दस से ज्यादा साल मैं जी गया तो बेनिफिट तो कुछ भी नहीं होगा ना। अब देखो ये लोग क्या बोल रहे हैं, क्वेश्चन ढंग से पढ़ो। Using P for the annual premium, write down the future loss random variable for the policy at the start of the term and also just before the payment of the fifth premium. Just before the payment of the fifth premium मतलब कितना साल हो चुका है, चार साल, छह साल अभी भी बाकी है, छह साल अभी भी बाकी है, ठीक है। तो छह साल अगर बाकी है, हो गया ना, अगर छह साल बाकी है तो के फिफ्टी फोर अगर छह से कम है तो क्या होगा, ध्यान देना। तो अब मेरा बात ध्यान सुनो, सबसे पहले सम एश्योर्ड का बात करेंगे। तो पहला साल कितना था बताओ, पहला साल कितना था, डेढ़, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा में इतना है ना, पांचवा में इतना है, तो अपने क्या करें ध्यान दो, one one zero four hundred minus ten thousand K fifty four, ये पूरा V to the power T fifty four, ठीक है, plus forty three A K fifty five plus one minus P ना के फिफ्टी फाइव, हम्म
प्लस वन होगा ही क्यों
नहीं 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 तुम समझा नहीं, गलत बोल रहे हो तुम। के फिफ्टी फोर का मतलब क्या होगा पता है, तुम मिस आउट कर देगा ना, एक फोर्थ ईयर के एंड पे खड़े हैं तो एक तो फिफ्थ ईयर के बिगिनिंग पे होगा ना, मतलब आज खड़े हैं तो एक तो कल होगा, तो उसके लिए ये लोग वन डाला है, ठीक है। बट ये लोग ए लिया है, एक मिनट रुको, अ, कुछ तो गड़बड़ है इसमें।
तुम लोग के हिसाब से क्या होना चाहिए?
फिफ्टी फोर नहीं होना चाहिए क्या?
Just before the payment of the fifth premium. एक मिनट रुको ना, एक साल, I think this should be, ये तो अब प्रीमियम की तरह ही तो हो गया ना, एक चीज सोचो, तो ये 54 होगा और ये ए ड्यू होगा, क्योंकि 4 साल अभी हो चुका है, अब तो रिन्यूअल और प्रीमियम एक जैसा ही हो गया ना। फिफ्थ प्रीमियम होगा, फिफ्थ रिन्यूअल माने फोर्थ रिन्यूअल होगा बेसिकली, तो यही होगा।
आप अच्छा एक बात बताओ, आप 55 के पहले का गिन रहे हो तो आप 55 पे जो रिन्यूअल होगा वो थोड़ी गिनोगे।
54 के एंड पे खड़े हैं, माने 54 इयर्स मेरा हो गया,
54 के
54 के जस्ट एक दिन बाद भी तो रिन्यूअल होगा ना, ये एक हो गया उसका।
तो 55 पे जो रिन्यूअल आप वो गिनोगे इसमें?
हाँ 54 वाला ये है, माने फिफ्टी फिफ्थ ईयर में एंटर करते ये है, फिर उसके बाद तुम जितना साल जिएगा उसके हिसाब से है, तो ये लोग गलत किया है, 55 54 होगा, और ये भी ये के फिफ्टी फोर प्लस वन होगा।
सो लेस देन टेन वाले में तो फोर्टी थ्री ए के फिफ्टी क्यों आना चाहिए?
हाँ
उसमें भी तो ड्यू होना चाहिए था लेस देन टेन वाले में, पिछले वाले में।
उसमें तो पहला साल हो नहीं रहा था ना पहला।
पहला साल नहीं हो रहा था ना उसमें तो, ठीक है, इसमें पहला साल नहीं हो रहा था
बट सर इसमें अगर के फिफ्टी फोर पे डेथ हुआ तो फिर उसका वन तो आ जाएगा नेक्स्ट ईयर का।
नहीं सर, हाँ। हाँ तो नेक्स्ट
भाई। ऐसा थोड़ी अज्यूम करेगा कि आज जिंदा है कल मर जाएगा। फोर्थ ईयर का एंड और फिफ्थ ईयर का बिगिनिंग को तो हम लोग सेम मान के चलते हैं हमेशा। हम लोग क्या बोलेंगे, अगर अभी भी डेथ हुआ तो भी तो एक प्रीमियम आएगा, ये एक्सपेंस लग जाएगा।
सर बट अगर के फिफ्टी फाइव पे डेथ हुआ तो वन प्लस वन टू हो जाएगा।
ऐसे नहीं होता है, तुम समझ नहीं रहे हैं, तुम समझो एक चीज को। ये देखो, ये उसका एज है 54, ठीक है, 54 अगर वो जी लिया मतलब ये तो लगेगा ना, ये वाला रिन्यूअल लगेगा, ऐसा मान लेते हैं, ये मान लिया, ठीक है।
ये वाला तो मान लिया, लेकिन आप
अब मेरा बात सुनो, अब अगर वो 54 और 55 के बीच में मरता है तो के फिफ्टी फोर क्या वैल्यू लेगा?
54 वाला लिया।
के चुप, के फिफ्टी फोर क्या वैल्यू लेगा अगर यहाँ से यहाँ के बीच में मरेगा तो? जीरो। तो कितना रिन्यूअल हुआ? एक ही तो हुआ, ठीक है। और अगर मान लो के फिफ्टी फोर छह या फिर उससे बड़ा है तो forty three A six minus P A due six.
सुबह क्या वो 54 वाला दिखाना ना।
देखो अब तो ये सब में एकदम इजी है, अब तुम लोग को ईपीवी और वो निकालने बोलेगा रिजर्व, मेन यही था। काइवन प्लीज टाइप your query.
बात बताइए, ये सब जो सम्स होता है इसमें आप इससे ज़्यादा थोड़ी ना आप वर्किंग एक्सपेक्ट करते हो।
नहीं, नॉर्मली तो वर्किंग किया पूरा।
इससे ज़्यादा वर्किंग
तुम लोग एक चीज अभी भी समझ जाओ, मैं तुम लोगों को क्या समझाने का ट्राई कर रहा हूं कि रिन्यूअल का और प्रीमियम का नेचर तो सेम हो गया ना। प्रीमियम क्या बोलता है, ये जीरो है, ये फोर है, यहां उसका हिस्सा फिफ्टी, यहां फिफ्टी फोर हो गया। अपने बात करें दस का, जब वो सिक्सटी होगा, ठीक है, तो छह साल बचा है। हाँ, टाइम वन, देखो मेरा बात समझो, ये, ये टाइम वन पे मतलब सेकेंड ईयर का बिगिनिंग पे पहला हुआ होगा, फिर थर्ड ईयर का बिगिनिंग पे और फिर फोर्थ ईयर का बिगिनिंग पे, तो तीन रिन्यूअल हुआ, माने छह अभी भी और बाकी है ना, तो फिफ्टी फोर एक तो यहां होगा ही होगा। अगर तुम यहां जिंदा है मतलब ये तो मान के ही चलो कि प्रीमियम भी आएगा और रिन्यूअल भी आएगा। फिर अब अगर तुम यहां पर तुम्हारा करटेड क्या हो जाएगा, K fifty four, if you die in the next one year, within the next one year, तो this will take the value zero, so the equation is reducing to eight U one. अगर तुम एक साल रुक के मरता है मतलब you die between fifty five and fifty six, तो तुम्हारा यहां पर आएगा eight U two, so on. And छह से कम बोला है तो मैक्सिमम वैल्यू क्या ले सकता है, पांच, क्योंकि डिस्क्रीट है ना। पांच कब लेगा, मतलब तू पांच साल जिया है, मतलब तुम लास्ट ईयर में मर रहा है, तो मतलब तुम्हारा रिन्यूअल कितना बार होगा, छह बार होगा। तो यहां छह बार रिन्यूअल हुआ, पहले तीन बार हुआ, टोटल नौ बार रिन्यूअल हो गया, ठीक है। बोलो अभी एक और क्वेश्चन है नाइनटीन, वो मैं क्रैक कर दूंगा, समझा दूंगा दस मिनट में, फिर तुम लोग को ये वाला पेपर अभी पूरा कंप्लीट करेगा फिर ही जाएगा यहां से, ठीक है। जो ऑनलाइन में वो छोड़ सकता है वो घर पे करेगा। Sir the F L R V before the payment of the fifth premium that we have calculated wouldn't be multiplied by V to the power four also to get the F L R V at the start? नहीं, मैं तो मान के चल रहा हूं कि वो चार साल जी लिया है। आपको तो बोला है ना just before the payment of the fifth premium, मैंने आपको ये अज्यूम करना है कि आप टाइम फोर पे खड़े और आपको उस समय जाके वो निकालना है, ठीक है।
सर ये तो जो पेपर था ये तीन घंटा पेपर हम लोग एक घंटा में हो गया।
अच्छा बेटा बैठना, एग्जाम में समझ में आएगा।
कैसे?
A company is deciding to invest in a capital project, ये मैं समझा दूंगा क्योंकि डीपीपी है, बहुत इजी क्वेश्चन है। A company is deciding to, sir पहले क्वेश्चन तो पढ़ लीजिए, डीपीपी है मतलब इजी है भाई, ठीक है। अगर कुछ नहीं भी समझ में आएगा ना तो फर्स्ट प्रिंसिपल से बना के आ जाना, बट मिस मत करना है क्वेश्चन को। जहां समझ आना बहुत ज्यादा पैंतराबाजी होगा क्वेश्चन में, मतलब वो फर्स्ट प्रिंसिपल से ही होगा, मैंने एक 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 करके करना पड़ेगा। A company is deciding to invest in a capital project where it has to invest 85 crores at the start of the first 3 years. So visualize कराइए, ओके। तो 0 पे क्या है माइनस एट्टी फाइव, फिर 1 पे क्या है माइनस एट्टी फाइव, फिर 2 पे क्या है minus eighty five. Major refurbishment cost will be required after 10 year. मेरे को क्वेश्चन समझ में आ गया, तुम लोग को भी समझ में आ ही गया होगा। बेसिकली सबसे बड़ा इसमें प्रॉब्लम क्या आएगा, तुम लोग को ये क्वेश्चन में पूछेगा कि ये वाला आएगा कि नहीं आएगा, समझ गया ना? क्वेश्चन का लेवल ही क्वेश्चन का समझ में आ जाएगा क्वेश्चन पढ़ के। मैंने पूरा जो क्वेश्चन बनाएगा वो इसी पे बनाएगा। पहले तुमको बोलेगा एनपीवी निकालने बहुत ईजी है, तुमको बोलेगा डीपीपी निकालने, तो डीपीपी में तुम कंफ्यूज कहां पर होगा कि भाई ये वाला जो 10 साल के बाद में जो खर्चा है इसको ले कि नहीं ले। इसीलिए तुम क्या करेगा, एक रफ एस्टिमेट निकालेगा पेबैक पीरियड से। पेबैक पीरियड को तुम करेगा और हल्का फुल्का तुम डिस्काउंटिंग करके देखेगा, हल्का फुल्का डिस्काउंटिंग करके एक रफ तुम आइडिया लगाएगा। और उसका Best वे और एक वे जो है कि तुम टाइम 10 तक का एनपीवी निकाल के देख रहे हैं। अगर तुमको नहीं समझ में आ रहा है तो तुम क्या करेगा, तुम इसको छोड़ के टाइम 10 का एनपीवी निकालेगा। अगर इसको छोड़ के टाइम 10 का एनपीवी पॉजिटिव आ गया मतलब डीपीपी कहां अचीव हो रहा है, 10 के पहले ही अचीव हो रहा है। अगर इसको छोड़ के एनपीवी तुम्हारा नेगेटिव आ रहा है मतलब तुमको और वेट करना पड़ेगा। सिंपल सा चीज है, ठीक है। There will be no income from the project in the first 2 years and income received continuously of 30 crores in the third year and it will be increasing every year by 2 crores. So basically पहला 2 साल कुछ नहीं होगा, थर्ड ईयर में क्या होगा बताओ, थर्ड ईयर में क्या होगा, 30 करोड़ और बोला है हर साल 2-2 करोड़ से बढ़ेगा, ठीक है, सिक्स्थ ईयर तक, सिक्स्थ ईयर तक। Thereafter the income is expected to increase 2%. The income is expected to cease at the end of 20 years. ठीक है, एनपीवी निकालने बोल रहा है, ठीक है, मेरा बात ध्यान सुनो, सम, सम में कुछ भी नहीं है, ठीक है, सम में कुछ भी नहीं है, 3 अपना खर्चा है, 3 1 2 3 4 अपना खर्चा है। तो देखो सबसे पहले अपने क्या निकालेंगे, पीवीओ। पीवीओ कैसे निकालेंगे, 85 एडीयू 3 प्लस बोलो 125 V to the power, ठीक है ना, 85 एडीयू 3 क्या होगा बताओ, plus 125 V to the power 10, ठीक है। फिर अपने आएंगे पीवीआई में, तो पीवीआई में अपने क्या करेंगे,
डेल्टा है।
वेरी गुड। तो वी स्क्वायर आएगा thirty A bar one plus, बोलो thirty two A bar one V plus thirty four. मेरा बात सुनो, सिक्स ईयर तक जाना है तो तीन चार पांच छह, चार बार होगा, दो हो गया, thirty four A bar one V square plus thirty six A bar one V cube, ये अपना हो गया। इसके बाद में और क्या होगा बताओ? ये आप मेरा बात सुनो, इसका कैलकुलेशन ना अलग करना, इसका कैलकुलेशन अलग क्यों करना, क्योंकि डीपीपी में भी तुमको ये काम आ जाएगा। तो पहला छह साल का इनफ्लो ये हो गया, फिर उसके बाद वाला के लिए हम लोग क्या बना सकते हैं, जीपी। जीपी कैसे बनेगा ध्यान देना, थर्टी सिक्स पे आके रुका ना, तो अब अपने करेंगे थर्टी सिक्स इंटू, बोलो सेवेंथ ईयर से क्या होगा जल्दी बताओ, one point zero two तक।
One point zero नहीं, A bar one,
seventh year बोल रहा हूं तो वी कहां से आएगा भाई, तुम मंदिर जाओ पहले। वन पॉइंट जीरो टू बोलो,
A bar one.
A bar one V to the power six, seventh year बोल रहा हूं ना, प्लस अब बीस साल तक है तो सातवां साल में यहां पर पावर में वन आ रहा है, तो गैप कितने का है, छह का है गैप। सातवां साल में पावर में वन आ रहा है तो आठवां में क्या आएगा दो, नौवां में क्या आएगा तीन, दसवां में क्या आएगा चार, बीसवां में क्या आएगा फोर्टीन। ठीक है, हाँ अब इसमें से सब में से क्या, ये वाला तुम लोग कर लेना, इसमें माथा मत लगाना ज्यादा क्योंकि ए बार वन का वैल्यू बाहर आ जाएगा और वी सब सब टेबल बुक से देख सकते हो, स्टैंडर्ड दिया है, तो ज्यादा माथा मत लगाना कि आईए में करने का ट्राई करे, बेवकूफ हो, बेवकूफ बोलते हैं उसको। तुम्हारे दिमाग में जैसे आ रहा था पक्का कि तीस बत्तीस है तो इसको अट्ठाईस प्लस दो क्यों करेगा भाई, चार ही तो वैल्यू है, फटाफट कैलकुलेट करना। तुम आईए का फॉर्मूला बैठाने जाएगा वहां पर उतना टाइम तो वेस्ट हो जाएगा। अब यहां पर देखो इसमें क्या आएगा, ये वाला तो खुद से कर लेना। अब यहां पर देखो इसमें क्या क्या आएगा, क्या क्या कॉमन आएगा, थर्टी सिक्स सब कॉमन आ जाएगा, one point zero two A bar one V to the power six, अंदर में क्या आएगा वन प्लस, अब बोलो one point zero two V plus dot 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 plus, बोलो one point zero two V whole to the power क्या होगा जल्दी बताओ, थर्टीन। अंदर में कितना टर्म्स है, चौदह टर्म्स है, है ना। तो ये मेरा जीपी बन गया, ये पहला वाला पार्ट तो हो गया। उसके बाद में देखो बोलता है show that the DPP does not fall within the first ten years. तो क्या करेगा तुम, एनपीवी निकालेगा, एनपीवी निकालेगा, बट मेरा बात ध्यान सुनो, DPP does not fall within the first ten years, मेरा बात ध्यान सुनो, तो टेंथ ईयर के एंड पे है ना कैश फ्लो, तो उसको छोड़ तो नहीं सकते, मेरा बात समझो, टेंथ ईयर के एंड पे है कैश फ्लो। अगर ग्यारहवां साल के बिगिनिंग पे होता तो तुम बोलता कि टेंथ ईयर तक का मैं निकालूँगा तो उसको छोड़ के निकालूँगा, बट यहाँ पर तो टेंथ ईयर के एंड पे है, तो तुम क्या करेगा, तो तुम क्या करेगा ध्यान देना, तुम निकालेगा NPV assuming cash flows till 10। तो टिल 10 में तो वो वाला जो बिग एक्सपेंस है वो तो आएगा ना, वो जो बिग एक्सपेंस है कितने का है, 125 का है क्या, चेक करो तो
हाँ हाँ हाँ।
125 वाला वो तो आएगा ही। तो ये तुम लेके पहले एनपीवी निकालेगा, एनपीवी तुम्हारा क्या आएगा, नेगेटिव आएगा, राइट। एनपीवी तुम्हारा क्या आएगा, नेगेटिव आएगा, राइट। फिर तुमको क्या करना है, ये बोल देंगे कि भाई पहला 10 साल का जब मैं कैश फ्लो ले रहा हूँ तो मेरा एनपीवी नेगेटिव आ रहा है। फिर उसके बाद तुम क्या करेगा, फिर निकालेगा ना।
फिर निकाल
अब मेरे बात ध्यान सुनो, अब मेरे बात सुनो, यहाँ देखो ध्यान से, इसी के अंदर तुम्हारा जीवन का सारा रस है, ठीक है। ये इसलिए बोला था कि इसको अलग से कैलकुलेट करनी है, इसको छेड़ना मत, क्योंकि पीवीओ पूरा लेंगे, पीवीआई का पहला 6 साल का ये जो भी है 4 पेमेंट इसको लेंगे। अब यहाँ आपने को क्या करना है ध्यान देना, ये जो सेम चीज है ना, खाली एक चेंज आएगा इसमें, देखो खाली एक चेंज आएगा, कैसे देखो, ये जो है ना 13, ये 13 की जगह यहाँ पर आएगा टी, बस यही एक चेंज आएगा, क्योंकि तुमको पूरा नहीं चाहिए, तुमको पूरा नहीं चाहिए, तुमको कहाँ तक का चाहिए, जहाँ पर मेरा PVO is equal to PVI.
और नीचे मिलेगा।
अब फॉर एग्जांपल बता रहे, एक बार मैं देख के बता रहा हूँ कि टी का वैल्यू कितना आ रहा है, ठीक है। टी का, एक मिनट रुको, मेरे बात सुनो, टी का वैल्यू कुछ भी आए, ठीक है, जैसे मेरे हिसाब से आ, ये एक चीज समझो कि ये कौन से ईयर का कैश फ्लो है,
सेवन
सेवेंथ ईयर से चालू हो रहा है ना। माने एक चीज समझना, अगर मैं डाल रहा हूँ टी के जगह पे, आ, तुम ये देखो 1.02 एक बाहर है और v to the power 6 भी एक बाहर है, ठीक है। सो आप ये समझना कि यहाँ पर आपका जो भी t का वैल्यू आ रहा है, ये जो लास्ट वाला जो t है, ये जो लास्ट वाला जो t है, ये कितना का गैप है, मतलब गैप कितने का है,
सिक्स ऐड हो जाएगा ना उसमें भी।
हाँ
जो भी आएगा उसमें सिक्स ऐड हो जाएगा।
उसमें 6 ऐड होगा, जो भी आएगा ना उसमें 6 ऐड होगा। क्यों बोलो तो, क्यों 6 ऐड होगा? अगर मान लो टी का वैल्यू नहीं, सिक्स, सिक्स नहीं ऐड होगा,
सिक्स हाँ तो सिक्स है ना तो वही तो ऐड हो जाएगा।
मल्टीप्लाई करते हो तो जो उसका रिजल्ट है उसमें से
नहीं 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 नहीं, एक मिनट रुको, ये गड़बड़ हो रहा है हम लोग का, एक मिनट रुको। सेवन ऐड होगा, क्योंकि मैं बता रहा हूँ कैसे ऐड होगा।
अच्छा हाँ ठीक है ठीक है वो ए बार भी तो है वो हाँ सेवन ऐड हो जाएगा।
टी ए बार भी तो है ना, ए बार भी तो है, ठीक है। तो मेरे को जो लग रहा है इसमें जब हम लोग करेंगे, आ, ये लोग लेकिन अलग मेथड से किया है, एक मिनट रुको, तो ये लोग किया है ऊपर वाला कोई ये लोग भी यूज किया है। एक काम करते हैं, रुको मैं तुमको बताता हूँ कैसे करना है इसको, अभी अपने को समझ में आ जाएगा। तुम लोग एक काम करो, इसमें तुम लोग का एनपीवी में पीवी ऑफ आउटगो जो आएगा सबको लेके 302 करोड़ आ रहा है, ठीक है,
ई ओ
302.225 आ रहा है। Now this is equal to present, पहला चार साल फिफ-, 15 टर्म्स थोड़ी आएगा।
यस सर
The income is expected to cease at the end of twentieth year from the start of the project बोल रहे हैं ना, और बोल रहे हैं no income for the first two years, तो चार छह तो चौदह साल होगा ना। ये लोग किया ही गलत है।
सर फर्स्ट चार ईयर में
ओ ये लोग 36 को उसमें ले लिया है, 36 को उसमें ले लिया, हम लोग नहीं लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो उसमें मैं तुमको बता रहा हूं, उसमें तुम्हारा एक चीज समझ लेना इस वाले में, जब यहां पर क्या हो रहा है देखो, जब यहां पर मैं बोलता हूं कि टी का वैल्यू जीरो है, चीज समझो, ये टी जा रहा है ना, तो टी का वैल्यू जब जीरो है तब कौन सा ईयर है पहले ये समझो,
सेवन
सेवेंथ ईयर है, तो सात साल का गैप है, तो तुम सेवन ऐड करेगा। When T is one that is representing the eighth year, तो इसको सॉल्व करो अभी, ठीक है, तो तुमको सेवन ऐड करना पड़ेगा उसमें, ठीक है, करो उसको सॉल्व। चलो चालू करो, 19 से चालू करो।
सर ये तो इजी सम था।
हाँ इजी तो है ये,
आपने कहा था इजी सम है।
अरे बट सर
खाली मैं यहां पर एक बार कंफ्यूज हो गया था बस, और तो इजी है ये सब।
थर्टी सिक्स आप हर एक में क्यों ऐड किए? थर्टी सिक्स तो लास्ट
अरे भाई लास्ट में 36 बच रहा है ना, तो 36 से तो आगे जा रहे हैं।
बाकी बाद में तो थर्टी सिक्स
हाँ मैं बस देख रहा हूं ये लोग का।
सर इसका जो रिजल्ट आएगा हम लोग को उससे ऐड करना है ना?
हम्म
जिसका रिजल्ट आएगा नीचे वाले का ऊपर वाले से ऐड करना है ना?
नीचे वाले का रिजल्ट को ऊपर वाला से ऐड करना है ना।
हाँ और तभी भी है।
हम्म हम्म तुम पहले अलग अलग निकाल, तुम पहले इस वाले पार्ट का निकाल, ये वाले पार्ट का निकाल और फिर इसको यूज कर, ये वाला का भी सबका वैल्यू निकाल, ये वाला का भी सबका वैल्यू निकाल।
और तभी ऐड
तो ऐसे तरह क्या आएगा, 36 into one point zero two into A bar one into V to the power
six
6 है ना, 6, और यहां पर क्या आएगा, 1 minus R 1.02, 1 minus R to the power,
by one point minus fourteen आएगा ना, फोर्टीन टर्म्स हाँ
नहीं वो नहीं कर रहा हूं मैं, डीपीपी वाला कर रहा हूं, 1 minus R to the power N है ना, तो इसके अंदर कितना टर्म्स है, ए रुको, इसके अंदर कितना टर्म्स है, हाँ
T plus one plus one
fourteen का।
अरे नहीं यार, टी जब ले रहे हैं तो टी प्लस वन terms है तो टी प्लस वन आएगा।
अरे टी प्लस वन ये तो कैलकुलेटर में बैठा के डायरेक्टली आ जाएगा।
कर तो सही पहले, डायरेक्टली तो बहुत कुछ आता बाबू लाइफ में, ठीक है।
और पहले का चार
और पहले का वो करो plus present value of 4 terms is PVO, तो ये वाला जो पूरा पार्ट है ये भी इधर आ जाएगा, एंड यहां से तुमको टी का वैल्यू निकालना पड़ेगा, और टी का जो वैल्यू आएगा उसमें तुम 7 ऐड करेगा। ये भी एक रफ एस्टिमेट आएगा, फिर दोबारा से एग्जैक्ट एस्टिमेट निकालना पड़ेगा। पहले ये रफ एस्टिमेट निकालो,
कैलकुलेटर जो है वो हर साल के एंड में हो रहा है, स्टार्ट में ही कंटिन्यूअसली हो रहा है।
कंटिन्यूअस हो रहा है तभी तो ए बार वन
तब तो जो भी तब तो डेसिमल में जो भी आंसर आएगा वो
नहीं, बट यहां पर क्या हो रहा है देख, एक चीज समझ, यहां पर अपने टी जो ले रहे हैं ना, यहां पर ए बार वन नहीं होगा एक्चुअल में, हल्का सा रफ एस्टिमेट अपने निकाल रहे हैं, बट समझ रहा है, इसको करके फिर अपने दोबारा एग्जैक्ट करेंगे।
एक वो पहला वाला पेज नहीं था अपना, चार टर्म्स
सॉल्व करो इसको, बताओ कितना आ रहा है, पहले टी का वैल्यू बताओ।
एक बार वन का क्या वैल्यू है एक बार वन का क्या वैल्यू आ रहा है? क्या बोल रहे हो? एक सेकंड, क्या? ए बार का वैल्यू नाइन है, ये तो Financial है ना। हाँ।
क्या? क्यों? तो सर ये देखो ऐसे ही हुआ ना ये तो ये जो आपका वैल्यू आया उसको आप इससे मल्टीप्लाई कर दिए, यही हुआ ना।
कितना आ रहा है इसका वैल्यू, ये वाला ऊपर वाले का वैल्यू?
एक मिनट रुको, ये
हम्म, वाला शीट में जाए क्या?
Excel भी बता
आज जैसे ये वाला पेपर करा दिए, अगला वीक एक क्लास ले लेंगे, ठीक है। अगला वीक देखते हैं, ट्राई करेंगे, दो क्लास ले लेंगे।
इसका वैल्यू हंड्रेड पॉइंट नाइन फोर आ रहा है क्या?
Ninety five point nine four.
ये तेरा ए बार का क्या वैल्यू आया? Zero point nine seven one three आया है ना?
Point nine six है।
नाइन सिक्स है, इतना कम कैसे आएगा?
Point nine six six nine zero.
हाँ,
सेवन परसेंट।
अरे सिक्स, हे भगवान।
कितना आ रहा है बताओ?
Ninety five point Ninety five point nine four आया।
nine four.
हाँ तो अब इसको पूरा सॉल्व करके बैठा के निकालो फटाफट आंसर। टी का वैल्यू कितना आ रहा है ऑनलाइन में, फटाफट से बताइए।
मैंने 75.674 आ रहा है ना?
Ninety seven point
अच्छा हाँ ठीक है, हाँ हाँ ठीक है, करो करो करो, हाँ हाँ ठीक है, करो करो।
nine
नेक्स्ट वीक ट्राई करके दो पेपर करवा देंगे, क्योंकि फिर उसके बाद तो हम जा रहे हैं बाहर, फिर जब आएँगे तो तुम लोग का एग्जाम रहेगा। आठ तारीख को है ना,
नौ
और नौ को है क्या? एक क्लास नहीं हो पाएगा। कितना आ रहा है टी का वैल्यू फटाफट से बताइए।
कितना में आएगा यार? एक से सात से बीस के बीच में आना चाहिए ना।
हम्म।
सर आंसर नाइन और टेन के बीच में है क्या? एक बार
हाँ किसके किसके बीच में आ रहा है आंसर चेक करो, एग्जैक्ट कितना आ रहा है वो तो बता।
नाइन और टेन के बीच में आ रहा है। बताते हैं आपको
आंसर आना चाहिए नाइन टू टेन के बीच में।
हाँ वही है।
तो देखो outflow is inflow of first four years, माने जो पहला चार साल का जो है, फिर प्लस
नाइन और टेन के बीच में आ रहा है।
नाइन और टेन के बीच में आ रहा है क्या?
नाइन
तो सेवन ऐड करने से मतलब क्या हो जाएगा, सिक्सटीन और सिक्सटीन से सेवनटीन के बीच में आ रहा है।
सिक्सटीन और सेवनटीन अराउंड सिक्सटीन पॉइंट नाइन आ रहा है।
अब इसके बाद क्या होगा, देखो छह साल तो यहां खत्म हो गया, ग्यारहवां साल में पूरा नहीं चाहिए, कुछ पार्ट चाहिए ग्यारहवां साल का। छह साल यहां, सत्रह साल का टोटल चाहिए ना, तो सत्रह में पहला दो साल कुछ नहीं हो रहा है, उसके बाद का चार साल का यहां आ गया, छह साल हो गया। दस साल पूरा चाहिए और ग्यारहवां साल कुछ पार्ट चाहिए। तो अपने क्या करेंगे, thirty six into A bar one into V to the power six into one point zero two into one plus one point zero two V plus dot dot dot, दस साल मतलब क्या होगा, not to one point zero two V to the power nine तक जाएगा। तो चार साल और दस साल, चौदह साल, पहला दो साल कुछ नहीं हो रहा है। उसके बाद में क्या होगा, thirty six into A bar T, क्योंकि समझा अब अपने को पूरा नहीं चाहिए, और इस साल में होगा one point zero two to the power बोलो टेन का रेट से payment, V to the power sixteen होगा, क्योंकि सत्रहवां साल का ये पेमेंट है, तो सोलह साल पीछे लेके आएंगे, ये होगा। तो यहां से आपको टी निकालना पड़ेगा। देख चार साल यहां हो गया, दो साल कुछ हो नहीं रहा पहला, तो छह साल हो गया, दस साल का टोटल पूरा एग्जैक्ट चाहिए, पूरा पूरा चाहिए, बट सत्रहवां साल तो पूरा नहीं चाहिए ना, तो यहां से तुम्हें टी निकालेगा।
नौ साल तो जा ही नहीं रहा है। सिक्सटीन पॉइंट
बाक यार सिक्सटीन पॉइंट समथिंग है ना, तो सिक्सटीन के बाद क्या आता है, मैंने सेवनटीन तुमको पूरा नहीं चाहिए, उसका कुछ एक पार्ट चाहिए, तो कितना चाहिए इसलिए ए बार टी करके करना पड़ेगा। इसके पहले वाले में मेरे को एक रफ एस्टिमेट मिल रहा था, क्योंकि वहां पर तो मैंने ए बार वन अज्यूम किया है, ठीक है, होना चाहिए था यहां पर ए बार टी ना, बट उससे तो आंसर आएगा नहीं अपना। कितना आ रहा है एग्जैक्टली करके देखो, नौ और दस के बीच में आ रहा है क्या, कि दस और ग्यारह के बीच में आ रहा है?
सर मेरा टेन पॉइंट नाइन थ्री आ रहा है।
टेन पॉइंट नाइन थ्री आने से कैसे होगा यार?
मेरा तो नाइन और टेन के बीच में आया।
तो दोबारा चेक करो, अगर 10.93 आ रहा है, यहाँ अगर अपने फॉर एग्जांपल बता रहे हैं, अगर अपने 10.5 10 10 डालते हैं, ठीक है, तो ये तो 11 हो गया ना, 11 यहाँ पर 11 होने का मतलब क्या है?
सर ग्यारह टर्म
और अठारह और उन्नीस हो गया वहाँ।
हाँ
वहाँ अठारह और उन्नीस हो गया ना।
देख समझ ना, अगर मान ले मैं यहाँ पर डालता हूँ 10, ठीक है, तो अगर यहाँ पर this to the power 0 है, this is representing the seventh year,
हाँ। हाँ।
ठीक है।
सर बट अगर नाइन और टेन के बीच में आया तो ये सेवनटीन पॉइंट नाइन थ्री हुआ तो टोटल एटीन।
नहीं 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 नहीं, मेरा बात समझो, एक बार हमको भी समझने दो। जैसे अगर मान ले अपने यहाँ पर डालते हैं, अपने अगर यहाँ पर डालते हैं 10, ठीक है, ये टी के जगह में अगर अपने 10 डालते हैं तो इसके अंदर में 11 टर्म्स हुआ है ना, 11 टर्म्स हुआ ना, तो पहला टर्म क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? Seventh year, seventh year represent कर रहा है। तो अगर अपने देखेंगे सेवेंथ पहला टर्म हो गया, एट्थ दूसरा हुआ, 9 10 11 12 13 14 15 16 सेवनटीन्थ ईयर, ठीक है, तेरा सही तेरा गलत है, 6 होगा, प्लस सिक्स होगा, प्लस सिक्स होगा, क्योंकि देख मैं बता रहा हूं क्यों होगा, वही मैं समझा रहा था उस समय, प्लस सिक्स क्यों होगा।
प्लस सिक्स
अब देखो जैसे ये जो है ना, ये when your T is, लेकिन तेरा आंसर कितना आ रहा है?
Ten point nine three.
10.93 आ रहा है, तो नहीं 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 नहीं, तब तो समथिंग, आ,
आ रहा है आंसर। हाँ मेरा मेरा नाइन पॉइंट नाइन कुछ आ रहा है।
तेरा कितना आ रहा है?
हाँ।
हाँ 7 होगा प्लस।
अरे सेवन तो दिख रहा है वी टू सिक्स है और वो एक साल अक्यूमुलेट कर रहा है ना वो एक बार जो है।
हम्म, ये सेवेंथ ईयर है, तुम्हारा कितना आया? अरे करो उसको ये स-, हाँ, क्योंकि जरा देख 10.93 होगा ना, तो 10.93 में, हाँ टेन, टेन, नहीं, नहीं, 10 वैसे नहीं होगा, 10.93 अगर है टी के पावर में अगर 10.93 है तो अपना नहीं आएगा, मतलब 10.93 में 7 ऐड करने से तो 17 पॉइंट समथिंग आएगा, आएगा 9 और 10 के बीच में ही।
नाइन पॉइंट नाइन कुछ आ रहा है।
चेक करो एक बार, चेक करो, हमको लग रहा है तुम गलती कहाँ किया है ना, यहाँ पर टी प्लस वन टर्म्स होगा, देख इसमें देख, ये तुम टी प्लस वन नहीं लिया होगा मेरे को लग रहा है, तुम टी लिया है क्या?
हाँ तो Nine point nine.
हाँ 9.9, हाँ बहुत सिंपल सा चीज है यार, देखो इसमें अपने को बहुत ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। बहुत सिंपल सा चीज क्या है, यहाँ पर ये जो है ना, इसका मतलब क्या है, 1 का मतलब क्या है, 1.02 V to the power 0। तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, सेवेंथ ईयर का कैश फ्लो, ठीक है। तो 0 अगर रिप्रेजेंट कर रहा है सेवेंथ ईयर का, तो गैप कितने का है, गैप है 7 ईयर्स का। तो टी का जो भी वैल्यू आएगा उसमें अपने को प्लस सेवन करना पड़ेगा, ठीक है, बोलो, ठीक है। और ये, ये तो अपना यहाँ से आया, फिर अपने को लास्ट में ये वाला करना पड़ेगा, ये वाला कॉपी कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नहीं करोगे तो 2 से 3 नंबर तो इसके लिए कट जाएगा।
ये सर एक और
अरे भाई आउटफ्लो है, ये इनफ्लो हो गया, ये 10 साल पूरा कैश फ्लो चाहिए, और जो लास्ट ईयर है, जो सेवनटीन्थ ईयर है, उसमें पूरा नहीं चाहिए मेरे को, पार्ट चाहिए।
हाँ।
तो कितना पार्ट तक चाहिए, वो टी है ना,
सर वो आपका दस हो गया और वो आपका चार साल का है।
और पहले का 2 साल कोई पेमेंट नहीं हो रहा है, 16 हो गया ना।
हाँ तीन हो गया। हाँ।
तो ये 17वां साल का जो पेमेंट है इसमें कितना चाहिए, तो टी का वैल्यू तेरा यहां से आएगा 0.618, ये एग्जैक्ट आंसर होगा। फिर तेरा टोटल आंसर आएगा 16.618।
हाँ। अच्छा ये सब केस में अगर मतलब मेरा मैं पूरा प्रोसेस हाँ सर अगर मैं पूरा प्रोसेस सेम फॉलो करता हूँ बट मेरा डेसिमल्स में कुछ लोचा होता है तो कितना मार्क्स कटेगा?
ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए, 2-3 नंबर। भाई बात उसका नहीं है, बात है एक्यूरेसी का। तुम एक प्रोफेशनल बनने जा रहा है, शुरू दिन से अपना ब्रेन में वो रखो, एग्जाम तो 4 बार में पास हो जाएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही करेंगे, लेकिन इस पेपर को पूरा करके जाएगा तुम लोग। Thank you. नेक्स्ट वीक में मोस्टली मैं ट्राई करूंगा 2 पेपर कराने का, क्योंकि उसके बाद शायद आपके I F O के एग्जाम तक मेरे को टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है। Thank you.